आपने बेटे के चितरों को देखकर बोली की साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे लेलूं कभी ठंड में ठोर कर देख लेना कभी तप्ति दूप में जलके देख लेना कैसी होती है पाजत मुल्क की कभी सरहत पर चलके देख लेना पूरा देश हुआ इस लेडी सियार पी एफ कॉंस्टेविल का दीवान महीला कॉंस्टेविल खुस्वु चोहान का बीडियो सोसल मीडिया पर बाइरल हो रहा है बीडियो में बाइद देश के प्रती अपनी भावना है बेहत जोसी लिए अंदाज में वेक्त कर रही है अगर आपको बीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दुबाले और बीडियो को ज्यादा ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं महानौ के कारण जली खफ जली गई और आपके लिए तो एक मराहसाअब मेरे घर की तो किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्चक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणान बदल दिये गए हैं परन्तु आज मानवाधिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महोदै भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उकरबादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकरना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहिए वो किसी निर्दोश को लगे या न लगे परन्तु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा नहीं तिल का ताड़ बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्योंकि महोद है फूल को श्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जनकार दो ये मुम्किन नहीं जो हात बांदे सेना के ऐसे मानवादिकार का पालन संभाब नहीं महोद है आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे द दोश को लग गई तो महोदय हमें अपनी नोकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है और महोदय अपनी नोकरी को बचाने की खातिर एक जबान आज ये सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो हैं कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डालो जा रहा है अरे हमीं तो बुनियाद हैं आंत्रिक सुरक्षा की और आज हमें ही नोकरी से निकाला जा रहा है महोदे जब पुलवामा में 44 जवान सहीद हुए 36 गर में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्ष में आकर खड़ा नहीं हुआ परन्तु जब जेनी विस्पी त्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपनी भाती सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ कि उस घर में घुशकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने दे देवे मैं सर्फ इतना ही कहना चाहोगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नियाएक प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाथ जैसे आतंकी के लिए सर्वोच नियाले के दरवाजे खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपाला करत सकता है क्योंकि एकम बम से रक्षा के बले एकम बम ही कर सकता है